उल्लू को मां लक्ष्मी का वाहन माना गया है। उल्लू के साथ अजीब अजीब धारणाएं, मान्यताएं और अंधविश्वास जुड़ा हुआ है। वास्तुशास्त्र में उल्लू को बहुत शुभ माना जाता है। उल्लू का संबंध मां लक्ष्मी से होता है। ऐसा माना जाता है कि घर में उल्लू की तस्वीर या मूर्ति रखने से मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। उल्लू को मां लक्ष्मी का वाहन माना गया है। उल्लू के साथ अजीब अजीब धारणाएं, मान्यताएं और अंधविश्वास जुड़ा हुआ है। कुछ लोग इसे शुभ तो कुछ अशुभ मानते हैं। ज्योतिष शास्त्र में उल्लू भाग्यवान और धन विस्तार करने का एक प्रतीक माना गया है। वहीं वास्तुशास्त्र में उल्लू को घर और ऑफिस में रखने की पूरी विधि बताई गई है। आइए जानते हैं कि उल्लू को घर या ऑफिस में रखने की फायदे क्या हैं। वन, घर में उल्लू रखने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। धन लाभ के नए रास्ते खुलते हैं। घर में उल्लू की रखने से मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। घर में उल्लू को रखने के लिए सबसे सही जगह लिविंग रूम को माना जाता है। इसके अलावा आप पूजा घर या स्टडी रूम में भी रख सकते हैं। दो, ऑफिस में उल्लू रखने से करियर में उन्नति मिलती है। कार्यक्षेत्र में आपका प्रभाव पड़ता है। उल्लू को हमेशा अपने टेबल पर ही रखें, ये इसकी सही दिशा है। ऑफिस में उल्लू की मूर्ति अपने दाहिने हाथ की तरफ रखना चाहिए। ऐसा करने से आपकी प्रगति होती है। थ्री, उल्लू को घर या ऑफिस में रखने से आपको सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है। यह आपके घर को बुरी नजर से बचाता है। चार, घर में उल्लू की मूर्ति या तस्वीर लगाने से खुशहाली आती है और रिश्ते भी मधुर होते हैं। घर में आप मूर्ति के अलावा उल्लू से जुड़ा सिंबल और तस्वीर भी लगा सकते हैं। पांच, वास्तुशास्त्र में उल्लू के पूरे परिवार को स्थापित करना शुभ माना गया है। घर में आप उल्लू की मूर्ति या तस्वीर ऐसी जगह पर रखें जिससे उसकी नजर गेट की तरफ हो। इससे नेगेटिव एनर्जी घर में नहीं आती और घर परिवार तरक्की के रास्ते पर चलता रहता है।